तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि अच्छे ही होंगे। आ, मैंने दो तीन स्टॉक दिए हैं अपने आ, जो भी पोर्टफोलियो में मैंने रखा था, तो सोचा कि मेरे पोर्टफोलियो में है वो मैं भी आपसे शेयर कर दूं। तो अरे यार, मैं मुझे फ़ायदा हो या आपको फ़ायदा हो, दोनों को फ़ायदा हो तो ज़्यादा बेहतर नहीं है। केवल मेरे को फ़ायदा हो और आपको नुकसान हो तो ये अच्छी बात भी नहीं है। तो मैं वैसा ही हूँ यार कि मैं सोचता हूँ कि आपको भी फ़ायदा हो और मेरे को भी फ़ायदा हो, इसलिए मैं सोचता हूँ कि मैं अपने पोर्टफोलियो के धीरे धीरे ट्रांसपेरेंस ट्रांसपेरेंसी में ला दूँ, ताकि जो मैं होल्ड डाउन करूँ, जो मैं बाय करूँ, जो मैं सेल करूँ, वो सब आपके सामने हो और आप भी एक एनालिसिस कर सकते हैं कि पोर्टफोलियो कैसे अच्छा बन सकता है। तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो दो तीन जो भी मैंने अपने पोर्टफोलियो का अपडेट दिया था आपको बाय वीडियो बाय एनीथिंग्स या टेलीग्राम चैनल के थ्रू, तो उसका मैं सोचा कि चलो अब हो गए होंगे, हमको लग रहा है कि टेन डेज या ट्वेल्व डेज, तो थोड़ा रिव्यू कर देता हूँ। ट्वेंटी डेज पहले मैंने आइनॉक्स लिया था शॉर्ट टर्म के लिए और मैं आज मॉर्निंग में ही उसे सेल आउट किया पार्शियली और मुझे टेन परसेंट का गेन हुआ, जिसका मैं बाइंग प्राइस फोर जीरो वन था। और आप देख ही रहे हैं कश्मीर फाइल्स कितनी शानदार अप ग्रोइंग में है। तो फोर थर्टी एट पे मैंने उसे सेल किया, अप्रॉक्स टेन परसेंट का रिटर्न ट्वेंटी डेज में, नॉट बैड। और उसके बाद मैंने सेकेंड स्टॉक जो लिया हुआ था वो सी डी एस एल अभी से पाँच छः दिन पहले। और सबसे अहम चीज़ देखिए कि मैं जब भी लेता हूँ तो अब क्या मालूम यार, सौभाग्य कहो या एनालिसिस कहो कि जिस दिन लेता हूँ ना उस दिन से वो ऊपर चलने लगता है, जबकि शुरू में ऐसा नहीं होता था, लेकिन अब ऐसा लगता है कि नहीं ये बॉटम लाइन है यार, अब इससे नीचे नहीं जाएगी। तो मैं वही थर्टीन ट्वेंटी फाइव में, तेरह सौ पच्चीस में C D S L buy किया हूँ पाँच छः दिन पहले, जो कि अभी पंद्रह सौ के अप्रॉक्स है। और सेकेंड आपको मैं बार बार बोल रहा हूँ, मेरे लिए तो बहुत ही शानदार बुलिश मुझे नज़र आ रही है। मुझे लग रहा है कि नहीं 2023 तक ट्वेंटी थाउजेंड का एक्सेप्टेशन है इस स्टॉक का। आ, वो tata elxsi, उसका भी मैं रिव्यू दे चुका हूँ, जो कि मैं सिक्स थाउजेंड पे दिया था और मैं सिक्स थाउजेंड पे लिया था, अभी सेवन थाउजेंड के अप्रॉक्स है। तो ये भी कहीं ना कहीं पंद्रह परसेंट के रिटर्न के साथ है। बाकी और भी स्टॉक है, मैं धीरे धीरे उसे अनरिवील करूँगा, लेकिन फ़िलहाल मैंने सोचा कि जो स्टॉक लिए हैं उसको थोड़ा सा आ, आपके बारे में रिव्यू बताऊं कि क्या हुआ और क्या नहीं। आ, अगले वीडियो अगले सीरीज में मैं एक स्टॉक और शेयर करूंगा जो मेरे पोर्टफोलियो में है और किस व्यू से मैं लिया हूं ये भी शेयर करूंगा। आ, तब तक के लिए थैंक यू. एंड कुछ भी अच्छा लगता है यार तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करना एंड सब्सक्राइब आल्सो। नहीं लगता तो डिसलाइक कर सकते हो। बाकी हम तो बैठे ही हैं, आपको कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी आंसर हो, आप पूछ सकते हैं, आपका आंसर ज़रूर से ज़रूर आपको सॉल्यूशन के रूप में दिलाया जाएगा, चाहे वो पर्सनली हो या टेलीग्राम के थ्रू हो या एनीथिंग या वीडियो के थ्रू हो, लेकिन आपका सॉल्यूशन ज़रूर मिलेगा।